अस्सलाम वालेकुम बच्चा, कैसे हो? आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं synthesis and breakdown of macromolecules या पॉलीमर्स। ये बात आप याद रखना, मैक्रोमोलिक्यूल, पॉलीमर या आपका आ, आप कह सकते हो मैक्रोमर, ठीक है, ये तीनों बातें एक ही हैं, इन तीनों का मतलब एक ही है। जैसे मोनोमर का और माइक्रोमोलिक्यूल का मतलब एक ही होता है, तो ठीक है। अब इस टॉपिक में हम क्या डिस्कस करेंगे कि कोई भी मैक्रोमोलिक्यूल या पॉलीमर जो कि बड़ा मॉलिक्यूल होता है वो कैसे बनता है, यानी उसकी सिंथेसिस डिस्कस करेंगे, और वो कैसे टूटता है यानी उसका ब्रेकडाउन डिस्कस करेंगे। आपको ये जो सिंथेसिस और ब्रेकडाउन ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल है इसको बायोलॉजी बोलती है मेटाबॉलिज्म। ठीक है बच्चा, ध्यान से सुनो, मैं बोल बोल क्या रहा हूँ। इस चीज़ को बायोलॉजी बोलती है मेटाबॉलिज्म। ठीक है, अब इसने दो वर्ड यहाँ पर लिख दिए, आप ये ध्यान से देखें, ये लिखता है सिंथेसिस एंड ब्रेकडाउन। तो बच्चा मेटाबॉलिज्म दो तरह का ही तो होता है, मेटाबॉलिज्म दो तरह का होता है। मैं आपको एक आ, फिर से करके दिखाता हूँ। मैं आ, आपका मेटाबॉलिज्म होता है दो तरह का, मैं एम लिखता हूँ, ठीक है। एक होता है एनाबॉलिज्म, एक होता है एनाबॉलिज्म, और बच्चा दूसरा होता है आपका कैटाबॉलिज्म। ठीक है, अब अगर आप कोई चीज़ बना रहे हो, अगर आप कोई चीज़ बना रहे हो तो उसको कहेंगे एनाबॉलिज्म, और किसी चीज़ को आप तोड़ रहे हो तो उसको बोलेंगे कैटाबॉलिज्म। ठीक है, तो यहाँ पर अगर ये सिंथेसिस बोले तो हम इसको बायोलॉजी की ज़बान में अगर बोले तो एनाबॉलिज्म बोलेंगे, और अगर तोड़ने को अगर हम बायोलॉजी की ज़बान में बोले, मेडिकल टर्म में बोलें तो आप कैटाबॉलिज्म बोलेंगे। ठीक है, ये बात आपको समझ आ गई, मतलब टॉपिक की आपको आउटलाइन समझ आ गई कि हमें पढ़ना क्या है। बेसिकली हमें मैक्रोमोलिक्यूल्स का कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म समझना है। ठीक है, अब सबसे पहले ये ए ए आ जाता है पार्ट इसका, ये कहता है synthesis of macromolecules by condensation. अब मैक्रोमोलिक्यूल की जो सिंथेसिस होती है, जो इनका एनाबॉलिज्म होता है, वो बाय मीन्स ऑफ कंडेंसेशन होता है। कंडेंसेशन को अगर आप उर्दू डिक्शनरी में डालेंगे तो आपको उसका मतलब मिलेगा आ, मतलब जमा करना, ठीक है, चीज़ों को जमा करना। तो बच्चा मैक्रोमोलिक्यूल भी तो ऐसे बनता है, आपके जो मोनोमर्स होते हैं ना, मोनोमर्स जो कि छोटे होते हैं, या इनको आप बिल्डिंग ब्लॉक भी कह दो, ये मोनोमर्स लो मॉलिक्यूलर वेट होते हैं और इनकी ये छोटे होते हैं, ये आपस में मिलते हैं। आपको कल मैंने एक टर्म बताई थी लिंकेज की, ठीक है, लिंकेज के ज़रिए ये मिलते हैं और ये पॉलीमर्स बना लेते हैं। पॉलीमर्स और या मैक्रोमोलिक्यूल बोल दो, बात एक ही है। ठीक है, अब आपको समझ आया होगा मैक्रोमोलिक्यूल्स किस तरह सिंथेसाइज होते हैं। जो मोनोमर्स होते हैं, जिनको बिल्डिंग ब्लॉक्स कहते हैं, वो आपस में मिल के बड़े साइज़ वाला मॉलिक्यूल बनाते हैं, जिस बड़े साइज़ वाले मॉलिक्यूल को नाम दिया जाता है मैक्रोमोलिक्यूल्स। ठीक है, अब यहाँ पर ये लिखता है therefore the macromolecules are called also called as polymers. इनको पॉलीमर्स भला क्यों बोला गया? क्योंकि पॉली का मतलब होता है मेनी, मर का मतलब होता है पार्ट्स। क्योंकि इसमें बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे मोनोमर्स होते हैं, क्योंकि इसमें बहुत सारे बिल्डिंग ब्लॉक्स यानी कि मोनोमर हो रहे हैं, इसीलिए ही इसको पॉलीमर बोला गया। ठीक है, ये आपको समझ आ, आ चुका होगा। उसके बाद ये कहता है कि biomolecules which are mentioned above are all macromolecules और पॉलीमर्स। ठीक है, ये बात आपको समझ आनी चाहिए। अब यहाँ पर ये कहता है कि अब ये तरीका बताता है कि भला मैक्रोमोलिक्यूल्स किस तरह बनते हैं, मतलब कंडेंसेशन समझा रहा है ये, यानी क्योंकि कंडेंसेशन से मैक्रोमोलिक्यूल बनता है। अब कंडेंसेशन होती कैसे है मैं इसको इस डायग्राम की मदद से आपको समझा दूं, उसके बाद हम थ्योरी पढ़ेंगे। अब देखें ये पहला मोनोमर है, ठीक है, ये दूसरा मोनोमर है। अब ये दो मोनोमर्स आप इन दोनों मोनोमर्स के पास इस इसके पास यहाँ पर एक हाइड्रोजन ग्रुप है, यहाँ पर एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप है OH, यहाँ पर इसके पास एक हाइड्रोजन ग्रुप है, यहाँ पर इसके पास एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप है। समझ रहे हैं बात को? अब आपको एक बात पता होगी कि जब हाइड्रोजन और हाइड्रोक्सिल ग्रुप आपस में मिल जाते हैं तो बच्चा ये जो चीज़ बनती है ये होता है आपका वाटर। ठीक बच्चा, तो कंडेंसेशन के अंदर कंडेंसेशन के अंदर आप ध्यान से सुनिए कंडेंसेशन कैसे हो रही है। तो बच्चा क्या होता है कि ना एक मोनोमर क्या करता है, अपना एक मोनोमर अपना हाइड्रोजन डोनेट करता है कि यार मैं अपना हाइड्रोजन दे सकता हूँ, ये अपना वाटर डोनेट करता है। इन इसका हाइड्रोजन और इसका वाटर, ये जो पार्ट है ना बच्चा ये निकल जाता है, ये निकल जाता है किसके फॉर्म में, पानी की फॉर्म में। अब बच्चा जब ये निकल जाएगा, जैसे कि यहाँ पर क्लियरली शो किया गया है, जब ये चीज़ निकल जाएगी तो बच्चा यहाँ पर अब ये वैकेंसी खाली हो जाएगी, ये वाली वैकेंसी खाली हो जाएगी, ये वाली वैकेंसी खाली हो जाएगी। तो इनके दरमियान इस जगह पर जहाँ पे पहले H और OH कनेक्ट थे वहाँ पर बॉन्ड बन जाएगा। और बच्चा इस बॉन्ड को लिंकेज बोला जाता है। और आपको पता होगा कि यहाँ पर दो मॉलिक्यूल बने तो डाइमर, आपको ये तो पता होता है कि मोनो का मतलब होता है वन सिंगल, डाई का मतलब होता है टू। तो वैसे तो बच्चा ये पॉलीमराइजेशन है, लेकिन ये यहाँ पर डाइमर बन रहा है तो इसको हम डायमराइजेशन भी कह सकते हैं। ठीक है, डायमराइजेशन भी कहते हैं। वैसे ये पॉलीमर है लेकिन ये दो मोनोमर से बना है, छोटा, मतलब इसको वैसे पॉलीमर कैटेगरी में नहीं डाला जाता, बट ये छोटा है। और आ, मतलब इसी तरह से ये लिंक अगर बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाए तो उसको हम क्या कहते हैं, पॉलीमर। ठीक है, डायमर के बाद आता है ट्राइमर, टेट्रामर, पेंटामर, जब ज़्यादा हो जाते तो उनको पॉलीमर बोला जाता है। ठीक है, अब ये डायमर, अच्छा अगर मैं बोलूँ कि यहाँ पर तीन मॉलिक्यूल लिंक हुए, तीन मॉलिक्यूल लिंक हुए तो इसको मैं क्या नाम दूंगा बच्चा, इसको मैं ट्राइमर दूंगा और इस प्रोसेस को मैं ट्राइमराइजेशन बोल दूंगा। अगर इस प्रोसेस को आप पॉलीमराइजेशन बोलो फिर भी बात ठीक है। ठीक है, इस प्रोसेस को आप कंडेंसेशन बोलो फिर फिर भी बात ठीक है। ठीक है, अब ये आप समझ आ गई कैसे हो, कैसे हुई कंडेंसेशन। इसका हाइड्रोजन गैस का ओ एच किया, यहाँ पर बॉन्ड बन गया, ठीक हो गया। अब ये हम थ्योरी पढ़ लेते हैं कि थ्योरी में क्या कहता है। थ्योरी में ये कहता है कि macromolecules are constructed from monomers by process that resembles in coupling coupling rails on to a train. यानी जिस तरह रेल के डब्बे अलग-अलग होते हैं, रेल के डब्बे पहले अलग-अलग होते हैं, तो बच्चा इनको जब मिला दिया जाता है तो एक बहुत बड़ी रेलगाड़ी बन जाती है ना। इसी तरह से पॉलीमराइजेशन होती है। मोनोमर्स हैं, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा, ये आपस में मिल जाते हैं, जिस तरह से आपके रेल के डब्बे मिलके रेलगाड़ी बनाते हैं। अब ये कहता है the basic structure of each group of macromolecules very similar in all organism. आपके पास चाहे बैक्टीरिया हो या आपके पास चाहे आ, इंसान हो, ह्यूमन हो, ठीक है। अब बच्चा इनके अंदर जो ग्लाइकोजन है ना, जैसे कोई भी इसने बोला मैक्रोमोलिक्यूल, तो मैं ग्लाइकोजन ले लेता हूँ। अब जो ग्लाइकोजन की कंपोजिशन है, ठीक है, वो दोनों में सेम होगी। अगर मैं बात करूं कि बैक्टीरिया का ग्लूकोज या एनिमल का, ह्यूमन का ग्लूकोज, दोनों की कंपोजिशन सेम है, तो बच्चा ये सेम बात कर रहा है। ये बात ये कर रहा है कि जो बेसिक स्ट्रक्चर है हर ग्रुप का, मैक्रोमोलिक्यूल का, वो सिमिलर है तमाम ऑर्गेनिज्म में, चाहे वो बैक्टीरिया हो या ह्यूमन बीइंग हो। बैक्टीरिया से लेकर ह्यूमन बीइंग तक जितने भी जानदार हैं उनके अंदर मैक्रोमोलिक्यूल्स का जो स्ट्रक्चर है वो सेम होता है, ठीक हो गया। अभी कहते हैं in this process the monomers are joined together by removing O H from one monomer and hydrogen from another monomer. ये वही बात कह रहा है कि इसमें क्या होता है, कंडेंसेशन में एक, आ, एक मोनोमर से हाइड्रोजन निकलता है, एक मोनोमर से ओ एच निकलता है, ठीक है, और फिर आपस में वो चिपक जाते हैं। अब ये कहता है कि ना in this process the there are joining of two monomers by removing a water, ठीक है। अब वाटर के रिमूव होने को डिहाइड्रेशन बोला जाता है, क्योंकि हाइड्रा, हाइड्रा वाटर से रिलेटेड वर्ड है। हाइड्रेशन हो तो मतलब पानी ऐड हो, डिहाइड्रेशन का मतलब होता है पानी निकलना। अब बच्चा ये जो कंडेंसेशन हो रही है, इस कंडेंसेशन का स्पेशल नाम है, वो स्पेशल नाम क्या है बच्चा, एमसीक्यू पॉइंट है, ध्यान से सुनिएगा, एमसीक्यू पॉइंट है। उस, उस डिहाइड कंडेंसेशन का नाम है डिहाइड्रेशन सिंथेसिस। दो वर्ड्स का मजमुआ है ये, डिहाइड्रेशन का और सिंथेसिस का। देखो डिहाइड्रेशन तो समझ आ रही है कि पानी निकल रहा है, इसलिए इसको डिहाइड्रेशन बोला, यहाँ से ये चीज़ क्लियर हो गई। दूसरी चीज़ कहाँ से क्लियर होती है सिंथेसिस वाली, वो इससे क्योंकि ये पॉलीमर बन रहा है, ये डाइमर बन रहा है, ठीक है। तो जब पानी निकल रहा है डिहाइड्रेशन, पानी निकल रहा है डिहाइड्रेशन, डाइमर बन रहा है सिंथेसिस। सिंथेसिस का मतलब होता है बनना। कहते हैं condensation always takes place by proper enzyme and energy expense.
ठीक है, इसमें आपका प्रॉपर एंजाइम होना चाहिए, ऐसे नहीं कि खुद ही हो जाएगा, आपको एंजाइम चाहिए और एनर्जी भी चाहिए। ये काम खुद ब खुद तो नहीं होगा ना, कुछ एनर्जी चाहिए होगी। ठीक है, एनर्जी कैसे, बॉडी को एनर्जी किस फॉर्म में चाहिए होती है? एटीपी की फॉर्म में, ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, एटीपी के फॉर्म में। उसके बाद हमारे पास आता है दूसरा प्रोसेस, जो कि इस प्रोसेस का, ये जो प्रोसेस हमने पढ़ा ना, ये वाला प्रोसेस, इस प्रोसेस का रिवर्स है, इस प्रोसेस का रिवर्स है। अब ये प्रोसेस क्या कहता है, इस प्रोसेस में आप पहले आपको डायग्राम से समझा देता हूँ। ये हमारे पास बना बनाया एक टेट्रामर है, या आप पॉलीमर बोल दो। टेट्रामर क्यों बोला? क्योंकि चार मोनोमर से मिलके बना। अब बच्चा ये टेट्रामर जो है ना, इस टेट्रामर में क्या हो रहा है, पानी ऐड हो रहा है। क्या आप एक चीज़ नोटिस कर रहे हो बच्चा, यहाँ पर देखो पानी निकल रहा था ना, यहाँ पर एरो देखो पानी निकल रहा था, मैंने आपको बताया कैसे निकला। यहाँ पर बच्चा देखो एरो जा रहा है, मतलब पानी ऐड हो रहा है। बच्चा पानी के ऐड होने की वजह से क्या हुआ, यहाँ पर ये तीसरा वाला जो है ना, इसने हाइड्रोजन को एक्सेप्ट कर लिया और इस चार वाले ने OH को एक्सेप्ट कर लिया। आप खुद देखो नीचे ये टूट गया, टूट गया, ठीक है, देख रहे हो टूट गया, और इसने हाइड्रोजन ले लिया, इसने OH ले लिया और ये अलग अलग हो गए। अब बच्चा ये तो मोनोमर बन गया और बच्चा ये क्या बन गया, ट्राइमर बन गया, यानी कि एक मैक्रोमोलिक्यूल टूट गया। अब यहाँ पर पानी गया, ठीक है, पानी गया और टूटनी, कोई भी चीज, कोई चीज़ टूटी, तो जो चीज़ टूटने को बायो में कहते हैं लाइसिस, लाइसिस मतलब टूटना, ठीक है। पानी की मदद से कोई चीज़ टूट रही हो तो बच्चा उसको नाम दे देंगे हाइड्रोलाइसिस। समझ रहे हो बात को, हाइड्रोलाइसिस। यानी यहाँ पर हाइड्रोलाइसिस में क्या हो रहा है, हाइड्रोलाइसिस में पानी की मदद से हम कोई चीज़ तोड़ रहे हैं, तोड़ने को लाइसिस कहते हैं, ठीक है। अब देखो ये आपको समझ आ गया होगा। अभी कहता है process where macromolecules are broken down into their sub units या monomers by the addition of water molecule is called hydrolysis. It is just a reverse of condensation. ये कंडेंसेशन का बिल्कुल रिवर्स है। This is most important MCQ point और ये MDCAT में आ चुका है, ये क्वेश्चन MDCAT में आ चुका है, आपको याद रखना है। अभी कहता है during this process of during this process of water molecule breaks into H plus and O H O H minus with the help of enzyme. यहाँ पर एंजाइम चाहिए होता है और बच्चा जो एंजाइम चाहिए होता है उसको हाइड्रोलाइटिक एंजाइम बोलते हैं, क्योंकि वो एंजाइम पानी आ, मतलब पानी से रिलेटेड है ना। एंजाइम का नाम पानी, एंजाइम का नाम उस वो जिस जैसे रोल प्ले करता है, या तो उसका रिएक्शन से रिलेटेड नाम दिया जाता है या तो सबस्ट्रेट से रिलेटेड नाम दिया जाता है। वो आगे एंजाइम चैप्टर पे आपको चीज़ क्लियर हो जाएगी। लेकिन इन एंजाइम्स को हाइड्रोलाइटिक एंजाइम जनरल नाम क्या दिया जाता है इन एंजाइम्स को, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम याद रखिएगा।
आगे काम आएगा। अभी कहता है <clears throat> यहाँ पर ये बात कहता है कि ना during this bond breaking energy is released and is made available for metabolic processes. अब ये कहता है कि जो आपने बॉन्ड तोड़ा, ठीक है, या आपने क्या किया है बच्चा, कैटाबॉलिज्म। ये कहता है ये जो बॉन्ड तोड़ा, इस बॉन्ड के तोड़ते ही एनर्जी रिलीज हुई, एनर्जी रिलीज होगी, एनर्जी रिलीज होगी, और बच्चा ये जो एनर्जी रिलीज होगी ये हमारे पास अवेलेबल होगी दूसरे मेटाबॉलिक प्रोसेसेस के लिए। समझ रहे हैं बात को? अब यहाँ पर ये कहता है कि during metabolism macromolecules are either formed और ब्रोकन। बोला मेटाबॉलिज्म के दौरान या तो मैक्रोमोलिक्यूल्स बनेंगे या टूटेंगे। बनने को क्या नाम दिया, एनाबॉलिज्म, टूटने को कैटाबॉलिज्म। कहता है अब ये जो बनने और टूटने का अमल है, when cell rebuild many of its structure, जब सेल अपने, अ, बहुत सारे स्ट्रक्चर रीबिल्ड करता है, ठीक है, तब ये काम होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि बच्चा ये जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं ना, ये जो मैक्रोमोलिक्यूल्स हैं ये हमारे पास, अ, दो तरह के काम करते हैं। ये आप ध्यान से सुन लिए, सुन लीजिए, ये बेसिक पॉइंट है, आपको याद, याद रखनी चाहिए। बच्चा ये जो मैक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं, मैक्रोमोलिक्यूल दो तरह के काम करता है, ठीक है। या तो बच्चा ये मैक्रोमोलिक्यूल सेल का स्ट्रक्चर बना लेगा, सेल का कोई स्ट्रक्चर बना लेगा, या तो बच्चा इस सेल में कोई फंक्शन कर लेगा, समझ रहे हो, मतलब इन दोनों कामों में से कुछ ही करेगा, ठीक है। अब वही बात इसने यहाँ पर क्लियरली मेंशन की कि जब सेल अपने स्ट्रक्चर्स को रीबिल्ड करता है तो ये वाले प्रोसेस होते हैं। कैसे प्रोसेस? जिसमें मैक्रोमोलिक्यूल्स बनते हैं, ठीक है, यानी कंडेंसेशन वगैरह, समझ रहे हो बात को। उसके बाद ये कहता है कि जो हेट्रोट्रॉफ्स हैं, हेट्रोट्रॉफ्स आपको पता है, हेट्रोट्रॉफ्स अपना खाना बाहर से हासिल करते हैं, खुद नहीं बनाते। कहते हैं जो हेट्रोट्रॉफ्स हैं वो जब खाना डाइजेस्ट करते हैं, हज़म करते हैं, तो ये मैक्रोमोलिक्यूल्स खाते हैं। आपको पता है आप जो सेब खाना दाल कुछ भी खा रहे हो ना, ये मैक्रोमोलिक्यूल की फॉर्म में होता है, बड़ा होता है। ये ब्रोक, ब्रोक डाउन होता है, ये ब्रोक डाउन होता है मोनोमर्स में। किस तरीके से? हाइड्रोलाइसिस से। आपने पढ़ा यहाँ पर। अब फॉर एग्जांपल ये आपने खाया सेब, फॉर एग्जांपल ये आपने सेब खाया, वाटर गया, वाटर ने हाइड्रोलाइज किया इसको, ठीक है, और ये सेब टूट गया और हज़म हो गया। अब ये हमारे सेलों में जाके एनर्जी प्रोवाइड करेगा या कोई रोल प्ले करेगा। अब ये कहता है हेट्रोट्रॉफ्स की इन्होंने बात कर ली कि हाइड्रोलाइसिस से वो तोड़ता है, और वो जिन एंजाइम से तोड़ता है उनका नाम मैं आपको बता चुका हूँ। कौन से एंजाइम से बचा? हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स, ठीक है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम से वो तोड़ता है। These which reach to the cell again, फिर वो सेल्स में जाते हैं और again form the macromolecules by the process of condensation. लेकिन यहाँ पर आपको ये बात याद रखनी है, आप सोचो कि यार मैक्रोमोलिक्यूल जब हमने खाया फिर उसको तोड़ के मोनोमर बनाया है क्यों, जब सेल में जाके मैक्रोमोलिक्यूल वापस बनाना है? तो बच्चा आपको याद रखना है ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि सेल के अंदर जाने के बाद अगर उस मोनोमर से एनर्जी चाहिए होगी तो बच्चा उसको तो हम यूज़ कर लेंगे, उसको उसमें से एनर्जी हासिल कर लेंगे, क्योंकि एनर्जी मोनोमर से हासिल की जा सकती है। ग्लूकोज, अ, को जब तोड़ा जाता है तो बच्चा हमारे पास एनर्जी रिलीज़ होती है ना। तो अब यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी है कि अगर तो उस मॉलिक्यूल का कोई एनर्जी वाला रोल है, जैसे हम एनर्जी निकाल सकें तो तो फिर तो सही है। अदरवाइज़ अगर उसको कोई स्ट्रक्चरल रोल प्ले करना है, यानी कि सेल के अंदर कोई चीज़ बना लेनी है, कोई ऑर्गेनिली बना लेना है, सेल के सेल वॉल के अंदर जाके चिपक जाना है in the form of glycoprotein या किसी कॉन्जुगेटेड मॉलिक्यूल की फॉर्म में, तो बच्चा वो फिर से मैक्रोमोलिक्यूल बन जाएगा। अब मैक्रोमोलिक्यूल कैसे बनेगा, किस फिनोमेना के ज़रिए बनेगा? कंडेंसेशन के ज़रिए, ठीक है। अब ये कहता है, अब ये हेटेरोट्रॉफ्स की बात हो गई। हेटेरोट्रॉफ्स में आपको क्लियर कर दिया कि अंदर जाएगा, मोनोमर बनेगा, फिर मैक्रोमोलिक्यूल बन सकता है, नहीं बनेगा तो एनर्जी रिलीज हो जाएगी उसमें से। ऑटोट्रॉफ्स में क्या होता है, ऑटोट्रॉफ्स में ऑटोट्रॉफ्स मैक्रोमोलिक्यूल की फॉर्म में खाना नहीं लेते, वो तो खुद बनाते हैं ना। वो खुद कैसे बनाते हैं? इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को पकड़ते हैं, ऐसे मॉलिक्यूल जिनमें कार्बन असेंशियल एलिमेंट के तौर पर नहीं होता, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड। आप बोलोगे सर इसमें तो कार्बन है, फिर ये ऑर्गेनिक नहीं है? जी बिल्कुल, ये ऑर्गेनिक नहीं है, क्योंकि ऑर्गेनिक के लिए कुछ शर्तें हैं जो कि मैं आपको ऑर्गेनिक में पढ़ाऊंगा। ऑर्गेनिक में कार्बन हाइड्रोजन का आपस में कोवेलेंट बॉन्ड होना लाजमी है, some exceptions are there. Organic के लिए आपका वो कंपाउंड होता है जो या तो चलो कार्बन हाइड्रोजन का कोवेलेंट बॉन्ड नहीं है, लेकिन वो चीज़ जो बनी वो कार्बन हाइड्रोजन के कोवेलेंट बॉन्ड वाले कंपाउंड की डेरिवेटिव हो, यानी उसमें से बनी, तो वो ऑर्गेनिक होती है। अच्छा, अब ये इनऑर्गेनिक को यूटिलाइज करते हैं। इनऑर्गेनिक में जैसे carbon dioxide, water, nitrates, sulphates, इनको यूज़ करते हुए ये इनको असेंबल करते हैं। कैसे असेंबल करेंगे, फिर से पूछ रहा हूँ आपको बार बार याद कराने के लिए। मैक्रोमोलिक्यूल किस तरह असेंबल होते हैं? कंडेंसेशन के जरिए असेंबल करते हैं, मैक्रोमोलिक्यूल्स बन जाते हैं और ये सोर्स से सिंक की तरफ जाते हैं। सोर्स वो जगह होती है बच्चा जहाँ पर कोई चीज़ बने, और सिंक वो जग, वो जगह होती है जहाँ पर कोई चीज़ स्टोर हो या जमा हो या जहाँ पर जिसकी नीड हो। तो सोर्स, जैसे हमारे पास सोर्स लीव, लीव एक सोर्स है, लीफ सॉरी लीफ एक सोर्स है, और लीफ के बाद sink, for example root is a sink, तो लीफ से कोई चीज़ रूट में जा रही है तो वो एक आ, ये ऑटोट्रॉफ ऐसे काम करते हैं, प्लांट ऐसे आ, काम करते हैं। ठीक है बच्चा, ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद कहते हैं अब ये जहाँ पर जब ये हो गया उसके बाद क्या होता है, sink tissues by the process of condensation. फिर ये ये मैक्रोमोलिक्यूल सोर्स से सिंक के तरफ जाते हैं और by the help of condensation while the other cell when required these molecules either for building purpose to produce energy, these molecules break into monomers across hydrolysis. ये कहता है अगर एक सेल के अंदर ही पहुंच गया, फॉर एग्जांपल ये सिंक का सेल था जहां पर इसको जमा होना था, और अगर किसी और सेल में इसकी नीड है तो क्या क्या होगा, ये टूट जाएगा, ये टूट जाएगा और मोनोमर की फॉर्म में जाएगा। आप बोलोगे सर एक सेल के अंदर ये मैक्रोमोलिक्यूल पड़ा हुआ है तो क्या ये मैक्रोमोलिक्यूल की फॉर्म में दूसरे सेल में जा सकता है? मैं कहूँगा नहीं, नहीं जा सकता, बिल्कुल नहीं जा सकता, क्योंकि सेल की वॉल को क्रॉस करने, सेल अगर प्लांट सेल है, सेल की वॉल को क्रॉस करने के लिए, सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस करने के लिए हमारे पास मॉलिक्यूल स्मॉल होना चाहिए, मोनोमर की फॉर्म में होना चाहिए, पॉलीमर की फॉर्म में रेयर केसेस में कोई भी मॉलिक्यूल क्रॉस करता है। ठीक है, तो इसीलिए वो फिर से टूटेगा, फिर से टूटेगा, टूटेगा, फिर क्या होगा, टूटने के बाद वो छोटे छोटे जब बन जाएगा ना टुकड़ों में, मोनोमर्स में, फिर जाएगा दूसरे सेल में। अब दूसरे सेल में उसको मैक्रोमोलिक्यूल की फॉर्म में रोल प्ले करना है तो वापस बन जाएगा। ये बात आपको याद रखनी है। अब वहाँ पर बिल्डिंग पर्पज़ के लिए भी हो सकता है, एनर्जी के लिए भी हो सकता है, दो ही काम करता है मैक्रोमोलिक्यूल। या तो उसमें से हम एनर्जी हासिल करते हैं या तो उसको हम अपने सेल बनाने में काम करते हैं, ये आपको याद रखना है। These molecules break into monomers the process of hydrolysis. ठीक है, ये टॉपिक बच्चा क्लियर हो, खत्म हो गया है। आपको याद रखना है इसमें से एमसीक्यू किस तरह के आ सकते हैं, एमसीक्यूज डिस्कस करूंगा, याद रखना, अच्छे से दिमाग में बिठा लो। पहले तो मैं आपको बताऊं मैंने पढ़ाया क्या क्या। मैंने ये बताया कि हमारे पास ब्रेकडाउन और सिंथेसिस कैसे होती है पॉलीमर्स की। उसके बाद मैंने बताया अगर सिंथेसिस हो रही है तो वो कंडेंसेशन के ज़रिए होती है, ये एमसीक्यू आपको याद रखना है। उसके बाद आपको याद रखना है कि डायमर ट्राइमर का कॉन्सेप्ट याद रखना है। ठीक है, ऐसे नहीं कि आप हर किसी चीज़ को पॉलीमर बोल रहे हो, ये डायमर होता है, फिर ट्राइमर आता है, फिर टेट्रामर आता है। उसके बाद आप याद रखना है इसका कंडेंसेशन से क्या होता है, कंडेंसेशन से मैक्रोमोलिक्यूल बनता है। कंडेंसेशन का आपको दूसरा स्पेशल नाम याद रखना है डिहाइड्रेशन सिंथेसिस। आपको ये भी पता होना चाहिए डिहाइड्रेशन सिंथेसिस क्यों बोलते हैं, यहाँ से भी एमसीक्यू बन सकता है कॉन्सेप्चुअल। ठीक है, और फिर इसको तोड़ने का अमल हाइड्रोलाइसिस, ये भी आप याद याद रखना है। हाइड्रोलाइसिस और condensation are two totally opposite processes. अच्छा, यहाँ पर अगर वर्ड आ जाए ना टू डिफरेंट प्रोसेसेस तो भी इतनी परफेक्ट बात नहीं होगी। अगर ये क्वेश्चन बीसीक्यू में आएगा, यानी कि बेस्ट चॉइस क्वेश्चन में आएगा, तो आपको लिखना है condensation and hydrolysis are two opposite processes, क्योंकि टोटली अपोजिट काम हो रहा है इनके अंदर। ठीक है, तो ये वाले हमारे एमसीक्यूज हो सकते हैं इसमें। ठीक है, और आपको ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर रखना होगा। ठीक है, कि मैक्रोमोलिक्यूल मोनोमर्स कहाँ बनते हैं, कैसे मूव करते हैं दूसरे सेल्स में, मैंने आपको सारा कॉन्सेप्ट दिया, स्ट्रक्चर्स में इनका क्या रोल होता है। ठीक है, तो उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। Keep sharing this video and इंशाल्लाह अगर आपको हम हमारे लिए कोई फीडबैक है, ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि वीडियो में कुछ चेंजिंग हो, कोई पैटर्न वगैरह की, आपके फीडबैक बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, because I am a beginner and आपकी सपोर्ट मुझे मोटिवेट कर रही है कि मैं वीडियोस बनाता रहूँ। इंशाल्लाह आपके वीडियोस और भी पसंद आएंगी, मैं और फीडबैक लेते हुए और अपने आप में इम्प्रूवमेंट्स करूँगा। तो तब तक के लिए जुड़े रहिए, अल्लाह हाफिज़।